दोस्तों, भारत चीन से कितना पीछे है, इस पर एक महान लेखक भारत के श्री बालाजी विश्वनाथ ने चीन घूमकर कई चीजों से तुलना की है, जैसे सड़क की स्थिति, महिलाओं की स्थिति, उद्योग धंधों की स्थिति, कारोबार की स्थिति, शिक्षा की स्थिति, साइंस और टेक्नोलॉजी और कई चीजों पर अपना एक लेख लिखा है। आज उसी को विस्तार पूर्वक मैं आपको बताऊंगा कि भारत और चीन में कितना फर्क है, कौन आगे है, ये आप निर्णय करेंगे। श्री बालाजी विश्वनाथ कहते हैं, मैंने चीन की कई बार यात्रा की है, जिसमें से 3 बार एक भारतीय प्रतिनिधिमंडल का रिश्ता था, जहां मुझे 2 बार चीन में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में आमंत्रित किया गया था, जहां उनके सभी शीर्ष नेताओं, उनके प्रीमियर के साथ साथ मेयरों और CEO ने भाग लिया था। मैं पूर्वी चीन में अकेले बसों और ट्रेनों से यात्रा करते हुए विभिन्न शहरों में निम्न मध्यम वर्ग के चीनी लोगों के अपार्टमेंट में रहा हूं। मैंने सभी स्तरों पर 100 चीनी लोगों के साथ बातचीत की है और भारत की ओर से मेरी कैबिनेट मंत्रियों के साथ, नारियल विक्रेताओं के साथ नियमित रूप से बातचीत होती है। अगर कोविड-19 माइलियन नहीं जाता तो चीन में एक बिक्री कंपनी स्थापित करता है। ये मेरा संक्षिप्त विश्लेषण है कि भारत चीन से पीछे कहाँ है।
यह
नंबर 1, महिला श्रम बल की भागीदारी में भारत चीन से बहुत पीछे है। पूरे चीन में आप महिलाओं को व्यापार का हिस्सा होते हुए देख सकते हैं। हालांकि प्रिछोर में ये पूरी तरह से पुरुष प्रधान है। भारत से पूरी तरह से अलग संख्या में भारत में सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि पीढ़ी में एक लिंग लगभग पूरी तरह से अनुपस्थित है। दूसरा, शहरी बुनियादी ढांचे के मामले में भी भारत बहुत पीछे है। चीन ने बहुत सारे शहरों का निर्माण किया है। ये विकास के बेहतर प्रसार की अनुमति देता है। साथ ही मेट्रो ट्रेनों, हाई स्पीड रेल आज के विशाल स्तर के साथ भारत सरकार अंतर को पाटने की कोशिश कर रही है, हालांकि ये अब काफी बड़ा है। तीसरा, माओ के समय के दशकों के निवेश के कारण चीन बुनियादी स्वास्थ्य संकेतकों में भी काफी आगे है। भारत को इस पर काबू पाने में काफी समय लगेगा। चौथा, चीन में सभी स्तरों पर निर्णय लेने की त्वरित प्रणाली है। मैंने बहुत सारे चीनी व्यवसाय और सरकारों के साथ काम किया है और महसूस किया है कि वे दुनिया में कहीं और से कहीं और ज्यादा तेज हैं।
ऐसे और भी
कई पहलू हैं जहां भारत पीछे है, लेकिन वे कारण इतने बड़े नहीं जितना मैंने 4 पॉइंट बताए हैं। आइए भारत की ताकत के कुछ तरीकों पर बात करते हैं जिनमें भारत चीन से बहुत बेहतर है। नंबर 1, बाकी दुनिया के साथ काम करने में भारतीय बेहतर है। लोकतांत्रिक साधनों, तर्क, चर्चा के माध्यम से एक विविध समूह के साथ काम करने की क्षमता समय के साथ भारत की एक मौलिक ताकत है। विभिन्न कंपनियों के शीर्ष पर भारतीय निष्पादन में इस बात पर एक छोटा सा उदाहरण है कि कैसे भारत के पास बाकी की तुलना में पुल बनाने के एक बेहतर तरीके है। दूसरा, अगर बात करें तो चीनी जनसांख्यिकी अधिक विषम होती जा रही है और 4 दशकों में जो उन्हें जनसांख्यिकी लाभ प्राप्त हुआ है, 2 माता पिता समर्थित एक बच्चे उल्टा काम करेंगे क्योंकि एक बच्चे को 2 वृद्ध माता पिता का समर्थन करना पड़ता है। हिंदुस्तान की जनसांख्यिकी बेहतर है। तीसरा, राजनीतिक व्यवस्था के संबंध में भारत में अनिश्चितता का दौरान एक उदाहरण के अलावा है।
है।
अराजकता में काम करने और ऐतिहासिक रूप से गृह युद्धों, क्रांतियों या प्रमुख सामाजिक अशांति से बचने के लिए भारत काफी अभ्यस्त है। भारत की वर्तमान स्थिति को छोड़कर में सदियों से चीन या तो बहुत समृद्ध और स्थिर है या चरम अराजकता और रक्तपात के चरम विपरीत में है। अगर समय के साथ हर विकसित देश की तरह चीन को लोकतंत्र में बदलना है, ये समस्या चीन पर मंडरागी। तो दोस्तों, आप इस विश्लेषण से कितना संतुष्ट हैं? कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय जरूर दें। ऐसे ही Amazing facts को जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल MG exam cracker को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।